आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार कॉंग्रेश पर आरोप लगाते हुए प्यम मो दी निका की पहले कॉंग्रेश के प्रधान मंत्री रिमोट पर चलते थे लेकिन अप कॉंग्रेश के राश्ट edits भी रिमोट पर संचालित हो रहे हैं उन्होंने का कि भाशपा सरकार में राम मंदिर बनवाए गया चार करोर से जादा आवाज बनवाए गए मुफ्त में गैस कनेक्शन भी दिये गए पियम मोदी ने अपना संबोधन भगवान जागेश्वर नात की जै और बुंदेल खंडी अंदाज में सबाई जनोख हो राम राम से शुरू क्या है 45 मिर्ट के भाशन में उन्होंने डबल इंजन सरकार के फायदे बताए और लोगों से बीजेपी को वोट देने के अपील की है केंद्रे मंत्री स्मिती इरानी ने आच छिंदवाडा के चिरोई में बीजेपी प्रत्याश्री के लिए चुनाप प्रचार किया इस दौरान उन्होंने जनसभा को संबोदित किया जनसभा को संबोदित करने के दौरान उन्होंने का कि लखन जी आप किस्मत वाले हैं कि पूर्व क्याबिनेट मंत्री चंदरभान जी के सानिध्यों में बैटे हैं आप किस्मत वाले हैं और आप राम भक्तों की पार्टी के लखन है और आप सीता मया की स्थेवा करेंगे जब प्रभु राम का उलेक होता है भारतिय जंदा पार्टी प्रत्याशी लखन वर्मा को एक वादो को निभाया है लखन जीतेगा तो भाचपा जीतेगी ऐसा मेरा विश्वास है उन्होंने कहा कि कॉंग्रस ने कभी किसी को लखपती नहीं बनाया भाचपा नहीं लखपती बनाया है उन्होंने कहा कि कॉंग्रस ने ता बेदम और बेशब्ध हो गए है गांधी खांदान हिसाब दे अब खबर दमों से है जहाँ पतरिया विधान सभा शेतर में बहुजन समाजपाटी के रास्ट्री अध्यक्ष मायवती ने एक चुनावी जनसभा को समोधित किया इस दोरान उन्होंने भाजपा और कॉंग्रस दोनों पर जम कर निशाना साधा उन्होंने कहा कि बाबस साहिब को भारत रद्न देने में कॉंग्रस ने कभी कोई प्रयास नहीं किया बेस्पी के प्रयासों से वीपे सिंग की सरकार ने उन्हें भारत रद ने दिया हमारे नेता काशिराम के देहांत के समय भी कॉंग्रिस सरकार थी लेकिन एक दिन का रास्ट्रे शोक तक नहीं घुशित क्या गया था इस दलितों के प्रती कॉंग्रिस का असली चहरा सामने आ जाता है उन्होंने कहा कि नौकरियों में आरक्षन के लिए कॉंग्रिस सरकार ने दलितों को आरक्षन ना देने का खूब प्रयास किया मल्डन कमिशन की रिपोर्ट लागू करने के लिए बहुजन समाजपाटी को दिल्ली जहाकर आंदूलन तक करना पड़ा लेकिन कुछ नहीं हुआ और जब वीपी सिंग की सरकार बनी तब दलितों को नौकरी में आरक्षन मिलना शुरू हुआ कॉंग्रोस जातिकत मांसिक्ता और दलित विरोधी है इस समय कॉंग्रोस जातिकत जनकर्ना की बात कर रही है ये वही है जुसने दलितों को नौकरी में आरक्षन दिलाने के लिए सहीयोग नहीं किया था तो अब जनकर्ना का आखिर समर्थन क्यो मायवती ने समोहिक तोर पर भाच्पा और कॉंग्रोस दोनों को दलित विरोधी बताया और मौजूद लोगों से बस्पा के समर्थन में वोट करने के अपील की है सागर की रहली विधान सभा शेत्र से भाच्पा के प्रत्याश्यों और स्टाप पिश्वारा गोपाल भारगफ ने धाना में जनसभा को सम्बोधित किया गोपाल भारगफ ने कहा 40 सालों का मेरा राजनेतिक जीवन निश्कलंक रहा है पार्टी के लोग कहते हैं आप सबसे श्रेष्ट और वरिष्ट हो आप मुख्यमंत्री पत के दाविदार है मैं कभी महत्वकांग्शी नहीं रहा लेकिन 40 सालों से जनता की सेवा करते में पूरा जीवन निकाल दिया अब ये मेरा आखरी चुनाव है ये चुनाव मेरे लिए आपकी सेवा के लिए उच्पत पर बैठने के लिए है अगर ऐसा हुआ तो कोई शेत्र में व्यक्ति अभाव ग्रस्त नहीं रहेगा क्योंकि अभी हम मंत्री रहते हैं आपकी मदद करते हैं अगर सियम पत मिला तो है जो करलवा में बढम मरेक दूसरी बात कि किसी को रोजगार देना बहुत बड़ी वात है और किसी का रोजगार चीनना बहुत आसान बात को पाल भारगाव ने मेरे पास चीछी ताइस सफताइस सल लोगों की अपने रशराइट जीवन में नोफुन लगाई नहीं है щज आपकते पहनु करना 50 था पटक्षकी आपकर न आ चाहता हो निनके कि लोग चीने नहीं था कि आंपक करके बच्चे के बच्चेद आप मार दालेंगे महिलां को मार दालेंगे इनको माद अंको मार दालेंगे ऐसे आदमी अलब जीवी होते हैं कई बार हार चुके वो आदमी जो यह सब बख रहा है वो हार चुका उसका लड़का हार चुका एक साधन सी आदम से अब खबर सागर से है जहार रहली में भारतिया शक्ती चेतना पार्टी ने विशाल रोश्चो के बाद आमसभा को संबोधित क्या है आमसभा में BSCP के महासचिव आशी शुकला ने आमसभा को संबोधित करते विकार की पार्टी पूरे प्रदेश में तीसरे विकल्प के रूप में उभर कर सामने आई है और किंग मेकर की भूमिका अदा करेगी वही प्रदेश में भरश्चाचार और भैमुक्त महौल होगा प्रदेश में विकास नहीं हुआ है इसी कारण भाजपा ने केंद्रिय मंत्री समेथ अपने बड़े बड़े नेताव को मैदान में उता रहा है इस बार तखता पलट होना तै है वह उन्होंने रहली विधानसभा के विधायक मंत्री गोपाल भारगप के द्वारा कराई गए विकास कारियों में भ्रश्चाचार के आरोब भी आशी शुकला पर लगाए है उन्होंने कहा कि 40 सालों से जो इस बड़ानसभा का प्रत निधित्व कर रहे हैं वो चाहते तो घर घर रोजगार खोल कर दे सकते थे लेकिन रोजगार के नाम पर हर घर में अवैच छराब बेचने का काला कारोबार चल रहा है अब कबर दमों से है जहां भाजपा के विकास कारियों और जन कल्यानकारी योचनाओं से प्रभावित होकर बजरिय वॉर्ड नमबर 6 के कॉंग्रूस कारकरता ने पार्टी छोड़कर बीजेपी की स्तद्द सिता को ग्रहन कर लिया है कॉंग्रूस ने तब विवेक बढ़ गईया के साथ करीब 50 से अधिक युवाओं ने सिधार्थ मलाईया के समक्ष भाजपा की सद्द सिता ली है इस दोरान बीजेपी नेता सिधार्थ मलाईया ने सभी को भाजपा का दुपट्टा पहना कर पार्टी की सद्द सिता दिलाई और इनका स्वागत किया है दमो में प्रधान मंत्री नरिंद मूदी के आगवन से पहले भाजपा को एक और बड़ा जटका लगा है सौस ज़ादा भाजपाईयों ने कॉंग्रस की सद्द सिता ले ली है कॉंग्रस पत्याशी अज़ा टंडन की मौझूदगी में लक्ष्मन कुटी गाव में इन सभी लोगों ने कॉंग्रस की सद्द सिता ली है गॉलियर की डबरा पुलिस ने आदतन अपरादी को बाउंट ओवर की शर्तों का उलंगन करने क्या रोप में गरफतार क्या है भी भेज़ दिया है यही नहीं उसके बाउंट ओवर की एक लाग रुपए की राशी को भी जब्त करने के आदेश दिये है आरोपी राम दयाल और फसोनु बाथम दोजार पच्चीस तक जेल में निरुद रहेगा दरसल राम दयाल और फसोनु बाथम को बीस अपरैल को एक लाग के जमानेती मुचलके के साथ बाउंट ओवर किया था उसके खलाफ कई आपरादिक मुकदमे दर्श थे उसे दो साल तक किसी भी आपरादिक गतवीदी में शामिल नहीं होना था बावजूद इसके वो निरंतर जुआ और सटा खिला रहा था दबरा पुलिस ने राम दयाल बाथम को अब गिर अफ़तार कर लिया है 110 की कारवाई में दो या दो से अजिक जिनके बुर्द अपराद होती है उनके बुर्द कारवाई की जाती है और SDM नहाले में पेस किया जाता है SDM नहाले दवारा उनको सुनने के बाद दो वर्स के लिए उनसे सदाचार का बाउंड बर बर भरवाए गया था और एक लाग रुपे की मुचल का रासी बरवाई गई थी कि दो वर्स तक कोई अपराद घटित नहीं करेंगे इसके बावजूद भी उक तारुपी ने जुआ और सट्टे का अपराद घटित करा जिस पर से दवरा पुलिश ने एक अपराद पंजीवत करा और उन्होंने जो SDM की सर्तों का उलंगन करने पर धारा 122 की कारवाई की ग गौलियर के मुरार्थ अनशेतर के टिंकु जाटव को पुलिस ने गिरफतार कर लिया है दरसल पुलिस अधीक शक की अनुशनसा पर जिला कलेक्टरेट ने टिंकु जाटव के खिलाफ जिला बदर की कारवाई की थी लेकिन निरधारे तब्दी के बीच में ही टिंकु जाटव निबवापुरा में अपने घर के पास की जाटव धर्मशौला के आसपास खूमता पाई गया पुलिस की गश्टी दलने जब उसे रोक कर पूछताच की तब वो कोई संतोस जनक जवाब नहीं दे सका जिसके बाद पुलिस ने उसे गिरफ्तार कर लिया और उसके खिलाफ मद्यप्रदेश सुरक्ष अधिनियम की धारा के तहत मामला दर्श क्या गया है टिंकु यादफ के खिलाफ का इमामले मुरार एवं सिरोल थानों में दर्श है उसके अपरादिक रिकॉर्ड को देखते हुए पुलिस अधीक शक ने उसके खिलाफ जिलाबदर की कारवाई का प्रस्ताव बना कर कलेक्टरेट को भेजा था कलेक्टर ने तीन महीने के लिए टिंकु यादफ को जिलाबदर किया था लेकिन वो बीच में ही प्रतिबंद की शर्टों को तोड़ कर शेहर में घूंगता नजर आया थाना मुरार के निपापुरा के बेãyठक का हरणों का मुरार पुलिस दारा जिलाबदर की central वाह ही की गई थी श्रीमान जिलाबदीस मोते दारा उसको टीन महाके लिए जिलाबदर का आदेश ज़री किया गया था तीन महाका जिलाबदर का आदेश का पालन होने के बावजूद भी मुरार पुलिस को आरोपी की गॉलियर में घुमने की जानकरी प्राप्त हुई जिस पर थे कल मुरार पुलिस ने उसको जाकर पकड़ा और उपता आदेश का उलंगन करते हुए उसके बुरुद राज शुरक्षा कानूर के थेत कार ग्रैंग पर अप्लोड कर दिया है युफ्ती ने जब इसका विरोध किया तो आरोपी अनू उर्फ अनुछ तोमर और उसके साथी उपेंदर रजावत ने लड़की के साथ मार पीड की है दोनों से पिछले महीने की कीस अक्टूबर से लगतार परेशान कर रहे थे और उस लेकिन बदमाश अभी भी पुलिस की पकड़ में नहीं आ सके है पेड़ता शताबदीपुरा में रहती है और बदमाशों में से एक युवक अनुछ तोमर मुरैना के लल्लो बसाई कर रहने वाला बताए गया है जबकि उपेंदर रजावत ग्राम नौनेरा भिंड का रहन गानों में असली गानों में इस्तेग्राम पर अफलोड कर दिया था दो लड़कों और उनके द्वारा उसके साथ गलत हरकत की छेड़-छाड़ की गई उसके जब परिजनों ने समझाने का प्यास किया तो उनको भी जान से मानने की धमकी थी तो महिला की रिपोर्ट पर से परात पंजीवर्ट पर दिवेच नाम दिया गया और उनको जल्दी जल्दी रफ्तार किया जा रही है मध्यपदेश में प्रदूशन का स्तर लगातार बढ़ता जा रहा है यहां गॉलियर की हवा सबसे जादा जहरीली हो गई और गॉलियर में बीते एक हपते से एयर कॉलिटी यानि की एक्यूआई 250 के पार चल रहा है वह बुदवार सुबा गॉलियर का एक्यूआई लेवल 263 पहुँच के और एक्यूआई लेवल घाता कि स्तर तक पहुचने के बाद गॉलियर जिलाप्रिशासन और प्रदूशन विभाग भी हरकत में आगया है जिलाप्रिशासन और प्रदूशन विभाग ने आज धुआ उगलने वाले वहनों के खलाफ कड़ी कारवाई शुरू कर दी है और सुबह से दोपहर 12 वज़ तक अगर हम बात करें तो गॉलियर शेहर में करीब 300 से जादा वहनों का एक्यूआई यानि कि प्रदूशन इस्तर का जो लेवल है उसे चेक किया इन में 1.500 से जादा वहन प्रदूशन फैराने वाले निकले हैं इनके खलाफ चालान की कारवाई भी की गई है इस बुलिटन में फिलहाल के लिए बस इतना ही देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप देखते रहेए प्राइम ट्रीवी आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार